स्वागत है आप सभी का इस व्लॉग में तो इस समय में उटी में हूँ और अगर आप देखो मेरे पीछे का क्या सीन है इस तरीके से कुछ है तो लास्ट व्लॉग में मैं बैंगलोर से उटी आया था और इस व्लॉग में मैं कोशिश करूंगा उटी में 3-4 जगे जो मैंने लिस्ट आउट करियें उनको कवर करने की एंड आय विल ट्राइ टू आइड इस ब्लॉग तो सबसे पहले थोड़े से फैक्ट्स बता देता हूं मैं उटी के बारे में सबसे पहली बात अगर तमिल में देखा जाया है तो उदागा मंडल लम है एंड देर इस एंगलिसाइज नेम अलसो बिकॉस ब्रेटिश के लिए बोलना मुश्किल होता था तो आई कांट प्रनॉंस इट तो मैं उसे लिख दूंगा नीचे और उसको शॉट करके फिर बाद में उटी बन लिया एक और इंट्रेस्टिंग अगर आप मेंसे किसी ने स्नूकर कभी खेला हो तो यह सबसे पहली बार नेवल शेंबरलिन करके नॉट द प्राइम मिनिस्टर एक ब्रिटिशर थे उन्होंने सबसे पहली बार उटी उटी के क्लब में खेला था जो इंगलिश क्लब हुआ करता वहां पे खेला था तो वहां से स्टार्ट हुआ अब जो आप पीछे हिल्स देख रहे हैं यह वाली इस आर नीलगिरी हिल्स इन फाक्ट उटी इस सिचुएटेड ऑन टॉप अफ दे नीलगिरी हिल्स और नीलगिरी नाम अगर आप इसको देखो तो नील ब्लू गिरी माउ तो वेस्टेज जो हमारी कंट्री के वेस्टें कोसट पर है यू अधर तरीके से जंक्षन होता है नीलगिरी में जो सबसे हाईयस में डोड़ा बेटक भीम बोला जाता है món right now I am at the elevation of 7953 feet above the sea level तो अगर आप इसको compare करना चाहो तो this is higher than Manali तो Manali से उपर के elevation पे हम लोग इस समय आफ पोस्य यहां पे snow नहीं होती बिकाज साथ इंडिया का climate कुछ इस तरीके से है कि यहां पे snow समय दोपहर को अभी अच्छी दूप है बट रात के टाइम पर यस्टेड़े नाइट इट वेंट तिल आराउं थर्टीन डिग्री सेल्सियर सो रात के टाइम पर ठीक ठाक ठंड वह जाती है और जैसे यह दूप जाएगी इस इस तरफ तो इस से वेस्ट जब यहां पर संच चला जाएगा जो भी जहां पर धूप नहीं आ रही है वह एरिया में अभी थोड़ी थोड़ी ठंड लग रही है तो हां कुछ फ्रेंड्स हैं मैं उनका वेट कर रहा हूं जैसे वह लोग आएंगे वी विल गो टू मुस्ट प्राइबली देस्ट डेस्टिनेशन जो अच्की रहेगी वह रहेगी पाइन फोरिस्ट तो वहां पर जाके में पाइन फोर्स को कवर करूगा तो पाइन फॉर्स की एंट्री कुछ यहां पर है और यहां से आप टिकेट लेके अंदर जा सकते हैं यह वाला रास्ता जब राइनलोर जाएंगे हम लोग मैसूर जाने के लिए वापस से रास्ता लेंगे और उटी से हम उदर से आ रहे हैं तो हां अब लेते हैं यहां की टिकेट और देखते हैं कैसे हैं जगे तो अच्छी दिख रही है तो हां यहां पर काफी सारी स्टेर्स हैं इसके थूर आपको जाना पड़ेगा बट इस लुकिंग रिएली नाइस अगर इसको पूरा आप देखो ना काफी मुझे पेड़ है तो ठीक है नीचे उतरते हैं यह एरिया सही है तो यहां पर काफी देंस पाइन फॉर्स पाइन ट्रीज़ है इस आट पाइन ट्रीज़ उपर से हिल भी रही है कुछ पाइन ट है और आगे की तरफ एक मुझे वाटर बॉड़ी दिख रही है मुस्ट प्रॉबली कोई लेक है ग्रीनिश वाटर है तो वहां जाते है उपर चणने में थोड़ी बैंड बजेगी लोग वहां से यह यह लेक है यहां पर एक्शली पानी काफी कम है इस समय बट यस यह काफ काफी खुक्सूरत एरिया है तो अब मैं यहां गया हूं नाइन्थ माइल शूटिंग स्पाट करके बोलते हैं इसे अगें देर इस ट्रेक यहां पर एक टिकेट आपको लेनी पड़ेगी इस तरीके का गेट है सामने और यहां पर टिकेट है अडल्ट्स की 30 रुपीज की टिकेट है अडल्स की बच्चों के लिए नहीं है और अब यहां से उपर जाने है और यहां से पूरा एक अच्छा 360 डिग्री का व्यू आता है तो यहां जाके देखते हैं किस तरीके का व्यू है आई वांट टो डाट प्लेस ऑल्सो मुझे लग रहा है कि वहां पर ट्रेल भी है तो यहां से यह वाले व्यू आता है है 360 डिग्री का जो व्यू की बात हो रही है आए हम लोग वहां से हैं नीचे से यहां से आये हैं और यह वही नाइन्थ माइल शूटिंग स्पाट का एक डिफरेंट परस्पेक्टिव मैं थोड़ा सा और ऊपर आ गया यहां से यह दिख रहा है और अभी मैं आगे की तरफ चलता हूं लेखता हूं थोड़ी सी मिस्ट आ गई है जो माइथे से थोड़ा क्लियर था अभी हल्की सी मिस्ट आ गई है गट पार्ट इस यहां पर नहीं गाड़ी बाड़ी आ लाओ नी कर रखी है क्योंके फिर लोग अपना गाड़ी आ लेकर आ जाते हैं और जगे को खराब कर देते हैं तो आई लाइक बाट काफी इच्छा है वो आई डोंट नो विंद नॉइस कितनी आरी है इसके पीछे त पर दाट पर इस प्लेस अब ब्यूतिफुल मस्ट विजट बिदी आ लाइक तो एक और जगे यह है बोट हूस यहां पर एक लेक है उसके आगे आप बोटिंग कर सकते हैं तो यह भी एक प्लेस है जो की आप विजट करके आ सकते हो पार्किंग भी है आपर तो अगर आप आपनी गाड़ी से आ रहे हैं अपनी राइक करने का प्लान है अब अलग अलग सीटर टाइप की बॉट है यह अपर और इस तरीके से लोग हैं काफी सारे लोग बोट कर रहे हैं बोटिंग कर रहे हैं तो अभी मैं यह वोटी लेक के ओपर हूँ, वोटिंग कर रहा हूँ, यह वाली जो लेक है, यह आर्टिफिशल लेक है, और इसको काफी टाइम पहले बनाया गया था, फिशिंग के परपस से, तो यह तो इस इन आर्टिफिशल लेक, एक और लेक है यहां पर जिसको अवलें अवलेंच लेक के नाम से बुलाया जाता है, तो supposedly यहां पर काफी टाइम पहले एक अवलेंच आया था, और उसकी वजए से एक गड़ा हो गया था, और वहां पर फिर बाद में पानी बर गया, तो वो नेचरल लेक है, बट यह एक आर्टिफिशल लेक है, पहले, तो बाद अवले एक लाइन काया है, और आप करेंज सेशन होगे को पानी बाद कि असले में फिर नाम लगेंगे, विर शेखितान हम पंवेगे, विर लृ यह एक लाइन लगाहिए, और यह रॉक लेक्ग इस्टेशन हृद्धिशन है, डिकल अच्छी जो बोट इस पर और यहां पर और लोग थबैग तो बाकी के 2000 बराइस यह निकल रहे हैं और लुग थग करने के बाद सब्सक्राइब और शाम का टाइम होते ही यह बहुत जाता भीड भी आ गई है तो हाँ भीड किये से अच्छा यह के वापस चला जाए अगर रेट के वारे में देखना है तो मैं रेट दिखा रहेता है तो यह रेट है अच्छा अच्छा का साड़े नौसव रुपे दस सीटर का क्यारा सो पच्छास और पंदरे सीटर का सिक्सिंट प्रूपी रुपी तो अगर आप ग्रूप में आ रहे हो तो कर सकते हैं इधर से बाहर निकलके मुझे कुछ मिनी ट्रें स्टेशन का भी दिखाई दिया है और कई भी शर्म दिखाई दे रहे हैं है कि wholly अच्छा में जिसली स πα्रिभ योव रहे हैं और इहां पर छी सपर हम लोग थे उसमें जो बोर्ट से चला रहे थे दोनोंने बताया कि इध्ल उनिघ्ट के बन रहे हैं इप चला रहे हैं靑 नोंने बतायाकि यहां पर रगितर की जाएगी यहां पर कर सकते हैं आपको इसके तो फर नाओ I think time to go from here चलते हैं hotel पर वाफस तो नेक्स्ट मेलनिंग तो इस त्रेन आरही है मैं उसी के लिए रुक गया तिकेट तो हमें मिली नहीं तिकेट का भी मैं आपको बताता हूँ कि अर्टिकेट का भी मैं बताता हूँ कि क्या सीन है यहां पर बहुत पहले आकर लेना पड़ता है अग्या इस इस चोटी सी ट्रेने इस दो क्लासे जाए फस्स क्लास एकंद के अंदर अ बलब 40 सीटे अवेलेबल है, 2nd class के अंदर जादा सीटे अवेलेबल है और उसके लिए भी बहुत पहले आके लाइन में लगना पड़ेगा तो अम लोगों को नहीं मिल पाया, next time में भी यह रास्ता है, डोडवेटा पीक जाने के लिए 2nd highest peak of western guards and highest of neil gries वहां जा रहे, पीछे एक बैरीगेटिंग आती है जनों पर अगर आपके बास पास्ताग है तो फास्ताग से पैसा कट जाएगा अगर नहीं है तो फिर वह कुछ पर पैसे लेते हैं तो मेरे आपसे पूछा नहीं कि किता पैसा लिए हूँ पहुंचते हैं वहां पर देखते हैं कि अब्सर्वेशन टेक होगे रहा है वहां पर सब्सक्राइब देखते हैं तो यह है दोड़ा बट्टा पीक डाइट नाव है मैं अधी ऐलेवेशन आप यहां पर चोटा सा मार्केट है इदर पार्किंग की प्रॉब्लम है तो अगर आप आओगे तो आज वैसे वीकेंड है तो इस वैसे पार्किंग की हो सकता है दिकत जादा हो पर एक चोटा सा मार्केट है यहां पर यहां पर कुछ-कुछ चीज़ें लोग ले रहे हैं ओके फ्रूट्स किया जा रहे है सेवन और यहां पर एक अब्जरवेट्री भी है तो वहां पर जाके देखते हैं वाट आज काफी क्राउड़ेड लग रहा है अग्या कि मेडिस्नल प्लांट डेवलप्मेंट एरिया यह किसी को चाहिए होगा लॉट के समय ठीक है बीच-बीच में कुछ ऐसा दिखता है यहां से और अब थोड़े बादल भी आवे हैं पर बादल की तरफ आवे हैं तो बादल आएंगे तो अच्छा लगेगा लेकिन अज अंदर जाने के लिए यह रास्ता है और यहां पर आगए पीक की तरफ आगए हैं और यहां पर आके यह थोड़ा खुल जाता है वाश्रूम्स और यहां पर इसका एक छोटा सा यहां पर क्या-क्या है डोड़ामीज बिग बेटनमीज माउंटेन तो बिग माउंटेन बाकी चीज़े तो बताई चुका हूं यहां पर खाने पीने की भी कुछ-कुछ जगें हैं और उपर सामने एक टेलिस्कोप हाउस है हां जी तो कुछ इस तरीके क अब यहां सब्सक्राइब आता है यहां सब्सक्राइब बीड़ बहुत है तो उटी शहर है शायद सामने की तरफ है अभी थोड़ी देर पहले वहीं थे और अब यहां गए हैं यह एक टेलिस्कोप है यहां पर जाने का मेरा बिल्कुल भी मन नहीं हो रहा विकॉज ऑफ द देखाया था तो यह एरिया है खाने के लिए अगर ठाना चाहो तो यहां आइधिंग डाट सब्सक्राइब दस रुबे की टिकेट है पर पर संब पांक साल से उपर की वहां यही है जो है पुल मिला के यह जो सामने है यह करनाटिका के बार का भी हुए आइधिंग और भी ह कि यह क्या है यह कोई पीक है तानी किया नहीं मुकृती पीक फड़ा नहीं को रहें इसका विए यहां से दिखेगा एंड अब लांच आवलांच डैम जिसका विए यहां से दिखेगा अच्छा ओके 360 डिग्री है तो हर जगे एक विए दिखाई देगा यह उसी की वेज़ किति वैली किति वैली किति वैली उसका विए यहां से दिखेगा हो किति नहीं देखते हैं तो ड vídeos कने लोग दिखाई अब बादाल आ गे है अएब कि अभी है कि यहां से भी कुछ है कि इसको आइरन मैन आगए सामने से तो यह उटी टाउन का व्यू है यह जगे थी यहां से नीचे आगए वह जो पीक वाले एरिया था वहां से नीचे आ और यहां पे और यहां पर आ गए थोड़े पठ्रीये रस्तों से चड़ चड़ा के जाते हूं ऊपर और देखतें क्या है चल वाई चल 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 जचल चल ओके आप में भी कुछ लोग खड़े हैं कि यहां से काफी अच्छा लग रहा है यहां से सही आ रहा है विए तो यह एक वाटरफॉल है अग जब आप उटी से मैसूर की तरफ जाएंगे तो आपको एक वाटरफॉल पड़ेगा यह अगर आप देख सकते हो यह शूटिंग है लौर इसके बारे में लिखता है तो अगर मैं अपने राइट में चला जाओं तो यह मैसूर की तरफ जाएंगे और लेफ में इस तरफ से में उटी से आगा है वैसे मैंने लोगों से यहां पर पूछा था और लोगों ने बोला कि यह वाटरफॉल में इस समय पानी नहीं है तो अब जाके देखना होगा कि कि तो आगे वाटरफॉल मिलेगा जब पानी होगा तो वाटर भी देखेगा लेकिन फिलाल कुछ देखेगा नहीं अगें एज आलवेज खाने पीने की थोड़ी बहुत जगह है यहां पर काफी लोग बोल रहे हैं कि आप जीप से भी जा सकते हो बट भी और इसमें आगे की सेसरे कि मचे परेटरी वाले यांस आपी मूझे लगारी तो आपको कि देख़ें रहे होगा तो अगर आपको ऊससरी कोज़ें तो आसके आए यहां पर मुझे दिख रहा था 300 मीटर है और थोड़ी दिर पहले मैं दिखा रहा था था थोड़ा सा पानी यहां दिख रहा है आते हुए बस्वाटरफॉल और दिख जाए के लिए तो बस जाके देख रहे हैं अब यहां तक आ गए तो एक बार देखी लेते हैं इंट्री टिकेट है 30 रुपीज फॉर एडल्ट्स एंटेन रुपीज फॉर किड्स अबव दी एज ओफ फाइव यहां पर बहुत ही मिनीचर टाइप के से वाटरफॉल है दिख रहा हुआ चोटा सा बहुत जादा नहीं मुस्ली यह होता हुआ जब बड़ी रॉक से भी नीचे गिर जाता हो जो सामने जो दिख रहे हैं से पॉल होता हो अभी तो ऐसा नहीं है हाँ तो यह है डाट्स दा मैक्स वाटर फ्लो जोगी हो सकता है यहां से निकलती होगी को अभिक्षली यह पानी होता हुआ तो यह पूरा यहां से दिखाई देता होगा इधर से गरता हुआ यह पूरे इसके से गिरता हुआ आता हुआ पानी और इस डिरेक्शन में चला जाता होगा तो दाट इस दी एंड ओफ आवर टू डे ऊटी ट्रिप उमीद करता हूँ यह वीडियो पसंद आया होगा यह मेरा पहला अटेम्ट था एक एक्स्प्लोरेशन वीडियो बनाने में आगे जाके और इंप्रूव्मेंट होगा बाइदवे अगर आपको और जगह देखनी है तो यह एक स्क्रोलिंग में लगा हुआ है आप यहाँ पर इन जगह पर भी विजिट कर सकते हैं यह दोग्स कर दो दोग किस्वा हुआ है झाल झाल